नमस्कार दोस्तों, पिछले एक सप्ताह से देश में जो वातावरन बनाया गया है और जिस तरीके से कश्मीर की तरज पर जगह जगह पत्थरबाजी हो रही है, आगजनी हो रही है जन जीवन को अस्त वियस्त करने की कोशिश की जा रही है, तरह तरह के ब्रह्म पहलाने की कोशिश हो रही है और इस आगपर पानी डालने के बज़ाए जिस तरह से बयानों के रूप में पेट्रोल छिड़का जा रहा है गही डालने की कोशिश हो रही है इसे और बढ़काने की कोशिश हो रही है इसके पीछे जो लोग हैं वो बहुत हद तक अब सरकार के साथ साथ देश के लोगों की समझ में भी आ गए है सुनिया गांधी ने एक तीन मिनट का वीडियो जारी किया और उसमें एक बार भी उन्होंने लोगों से प्रदर्सन कारियों से हिंसक भीड से शांति की अपील नहीं किया सैयम बरतने के लिए नहीं कहा बलके उल्टे मौदी सरकार पर गंभीर किसम के आरोप लगाए कि वो करूरता से विरोधी आवाजों को कुचल रही है उनका दमन कर रही है प्रश्न ये है कि क्या वाके विरोध को कुचला जा रहा है या विरोध के नाम पर लोग कानून को अपने हाथ में लेकर हिंसा पर आगजनी पर उतारू है पथराओ पर उतारू है एहम्दाबाद से लेकर के तमाम दूसरी जगहों पर हमने देखा है किस तरीके से उग्र भीड ने बिना किसी उकसावे के पुलिस को पत्थराओं से निशाना बनाया जो जूट बोले जा रहे हैं और जिसकी वज़े से खास तोर से मुसल्मान सडकों पर आए हैं और जूमे की नमाज के बाद भी परदर्सन और हिंसा हुई है उनको ये भर्माने भढ़काने की कोशिस किसने की कि सरकार उनको नागरिकता से वन्चित करने का परियास कर रही है ये इतना बड़ा जूट कौन फैला रहा है कॉंग्रेसी वामपन्थी और कुछ ऐसे संगठन जो भारत में आमन नहीं चाहते विकास नहीं चाहते ना तो नागरिकता संशोधन कानून में और ना ही राष्टियता नागरिक रिजिस्टर में ऐसा कोई प्रावधान है ऐसी कोई व्यवस्ता है कि इस देश के नागरिक मुसल्मानों को उनकी नागरिकता से वन्चित किया जा सके और ऐसा कोई कर भी नहीं सकता है, कोई सरकार भी नहीं कर सकती है, यहां समिधान का कानून का राज है, यहां अदालते हैं, जहां छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी किसी भी बात को लेकर कोई भी नागरिक सुप्रिम कोट जा सकता है, सरकार की तरफ से ऐसा कोई भी संकेत नहीं दिया गया है ऐसा किसी भी कानून में चाहे NRC हो या CAA हो किसी में कोई इस तरह का प्रावधान नहीं है कि मुसलिम कम्यूनिटी को किसी भी तरीके से आशंकित होना पड़े तो सवाल ये है कि उनको आशंकित कोन कर रहा है उनको सडकों पर लेकर के कोन आ रहा है और इसके पीछे मकसद क्या है अभी तक भी राश्टियता नागरिक रिजिस्टर का ड्राफ्ट तक तयार नहीं हुआ है और उसको लेकर के अभी से अफ़माहें फैलाना आशंकाएं जाहिर करना आशंकाओं के बादल क्रियेट करके लोगों को डराना उनमें दहशत क्रियेट करना कि फिर से नोटबंदी की तरहे लाइन में खड़ा हो करके अपनी नागरिकता के परमान देने पड़ेंगे और ये सोनिया गांदी ने ही नहीं कहा अपने वीडियो में ममता बेनर जी भी इसी तरीके से मुसल्मानों को डराने की कोशिश कर रही है जबके इस तरह का कोई प्रावधान बिलकुल नहीं किया गया है राहुल गांदी का वयान देखा आपने उन्होंना कहा कि प्रधान मंतरी मोधी और ग्रह मंतरी अमित शाहा ने पूर्वत्तर को आग के हवाले कर दिया है इन्होंने पूर्वत्तर के रज्जों में आग लगा दी है किसी टेलिविजन चैनल पे आपने देखा है क्या कि भीड का नितृत्व नरेंद्र मोदी या आमित शाह कर रहे हैं और कहीं उन्होंने आगजनी की है या पत्राओं में हिस्सा लिया है तो इस तरह के बेहुदा बयान देने का मतलब क्या है ग्रह मंत्री अमित शाह ने एक टीवी चैनल को इंटर्व्यू देते हुए ये कहा कि इस देश में एनर्सी राजी उगांदी लेकर के आई थे और जो 1985 में असम एकॉर्ड हुआ था उसमें भी एनर्सी का एक उपबंद था तो अगर कॉंग्रेस राजी उगांदी के शासनकाल में एनर्सी लेकर के आई थी तो आज वो एनर्सी का विरोध क्यों कर रही है इसी तरीके से 2003 का एक वीडियो सामने आ गया है जिसमें राज्य सभा में तब के कॉंग्रेस संसदिय दल के नेता यानि विपक्ष के नेता डॉक्टर मनमोहन सिंग नागरिक्ता संशोधन बिल का समर्थन कर रहे हैं और कह रहे हैं कि बंगला देश में जो आलफ संख्यक हिंदू और दूसरे समधाय के लोग हैं उनको उदारता के साथ नागरिक्ता देने पर विचार किया जाए और उप सभापती के आसन पर विराजमान नजमा है अपतुल्ला कहती है उप प्रधान मंत्री लाल कृष्ण आडवानी से कि आडवानी जी इसी तरह की समस्या पाकिस्तान में भी है वहां के हिंदूओं और अलफसंख्य कम्यूनिटी के बारे में भी सरकार उदारता से सोचे तो कॉंग्रेस का ये दोहरा चरित्र 2003 में आप कुछ कहते हैं नागरिक्ता संशोधन कानून को लेकर के और 2019 में आप कुछ और कह रहे हैं और ये कह रहे हैं कि सरकार भेद भाव कर रही है तब मनमहन सिंग ने मुसल्मानों का जिक्र नहीं किया अपने भाशन में कि मुसल्मानों को भी नागरिक्ता दी जाए आज कॉंग्रेस मुसल्मानों की बात क्यों कर रही है और एक ब्रहम का वातावरन क्रियेट क्यों किया जा रहा है इस देशुए यही मम्ता बेनर जी जब संसद सदस्द से हुआ करती थी इन्होंने घुसपैठियों को बाहर निकालने की मांग को लेकर के लोग सभाय स्पीकर के ऊपर कागज भाड़ करके फैंक दिये थे विरोध करेंगी और एनर सी को पश्चिम बंगाल में लागू नहीं होने देंगी इसी तरीके से नागरिकता संशदन कानून को भी पश्चिम बंगाल में लागू नहीं होने देंगी क्यों सोचने की जरूरत है इस पर सोचने की जरूरत है कि एक पूरे समुदाए के भीतर निरादहार भै पैदा करने की साजिश किसने और क्यों रची है और विरोध के नाम पर हिंसा और आग जनी क्यों की जा रही है हिंसा की निंदा करने के बज़ाए उसे और उकसाने की कोशिश क्यों की जा रही है और जिन दलों के लिए देश की एकता और अखंडता सर्वोच अस्थान पर होनी चाहिए वो सामपरदाइक सोहर्द बिगाड़ने की कोशिश क्यों कर रहे हैं वो देश विरोधी गतीविदीयों को पढ़ावा देने और उक्साने का काम क्यों कर रहे हैं और ये जुट क्यों फैला रहे हैं कि विरोध की आवाजों को कुछलने की कोशिश की जा रही है जबके हकीकत यह है कि जहां जहां इस तरह के परदर्सन हुए हैं उनको इजाज़त दी गई है जहां हिंसा की आशंका है वहां 144 लागू की गई है जो लोग जूटे हैं उनको बार-बार चेतावनी दी गई है कि वो वहां से चले जाएं और जब वो आग जनी या पत्राव प तब पुलिस ने बलपर योग किया है और शांती की अपील करने के बज़ाए सेयम बरतने की अपील करने के बज़ाए ये कहना कि कॉंग्रेस आपके साथ खड़ी है ये क्या दर्शाता है ये किस तरह की सियासत इस देश में शुरू की गई है और क्यों की गई है प्रियंका मारा जा रहा है पीटा जा रहा है उनकी आवाज को दबाया जा रहा है ये क्या है ये एक तरीके से क्या उपद्रवियों का समर्थन नहीं है कॉंग्रेस ने मौदी सरकार को बदराम करने के लिए जो दाओं खेला है वो उल्टा पड़ने की आशंका पैदा हो गई है और इसकी वज़े ये है कि जिस तरीके से खास तोर से मुस्लिम समुदाय को सड़कों पर उतारा गया है और जिस तरीके से वो हिंसक हुए है जिस तरह उन्होंने पत्थराओ किये हैं आगजनी की है उससे जो बहुत संख्यक हैं उनमें गहरी नाराजगी पर अपनी शुरू हो चुकी है कॉंग्रेस की चाल तो ये है कि जिस तरह केरल में उसको मुस्लिम समुदाय का समर्थन हासिल हुआ है उसी तरीके से वो उन सभी परदेशों में भी मुस्लिम समुदाय को फिर से पार्टी के पक्ष में युनाइट करना चाहती है जहां जहां वो दूसरे दलों को भी वोट देते हैं लेकिन इस प्रियास में इस प्रवर्ती में कॉंग्रेस को बहुत बड़े वोट वर्ग की गहरी नराज़गी का सामना भी खरना पड़ सकता है जो उसको बहुत महगा पड़ेगा अभी के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद आगर आपको यह चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें कमेन्ट करें वीडियो का शेयर भी करें और अभी तक अगर आपने चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब भी कर ले और साथ में लगे बेल आएकॉन को दबा दे ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे बहुत बहुत धन्यवाद